आस्था का पर्व छट नजदीक है और इसमें मिट्टी के चूले का अगर हम गहें तो काफी महतु है अगर हम कहें तो सुपात का एरिया है और यहां पर लगातार जो है मिट्टी के चूले लोग बनाते हैं और सबसे बड़ी बात है कि यह मिट्टी का चूला जो बनाते हैं वो मुस्लिक महिलाएं हैं अधिकांस और निश्चित तौर पर जो आथ्था का पर्व है उसमें अगर हम गहें तो इस चूले का काफी महतु होता है जो भी लोग ठास करते हैं चूल का प्रसाथ अगर बनाते हैं और यह मिट्टी का चूला अगर हम इस चूला बनाने का काम कब से कर रहे हैं मिट्टी कहां से लाते हैं कितना चुला बनाते हैं बनाते हैं यह प्रकिराते हैं पांच जार रुपर लेता है कहां बेजते हैं कहां इसको प्योग लिंबर बाहर भी जाता है कहां ब्रत होता है हिंदु जारी के यह कांशा होता है कि अस्ते हैं इसके नहीं कि अचाव लगता है प्रश्चा निश्चत तोर पर इनका कहना है कि हम भी इस पर पल्ग को अगर भवित्र मानते हैं और यही कारण है कि जो मिठ्टी का चूलहा ये बना रही है इसका कहना है कि नीश्चत तौरा नहीं खाते हैं यानि भवी तौता से अगर हम कहें तो इस चूलहा को हम बनाते हैं जिन्दों का आस्था का पर्व है और सबसे बराव पर्व है जट का चुलहा है कितना सद्धा से मनाते हैं वर्यास बहुत बड़ा कारोवार होता है यानि पूरे बिहार में यहां से बना हुआ पर मेटी का चुलहा भेजा जाता है और इसको लेकर के अगर हम कहें तो सुरू से ही यह लोग तयारी करते हैं कैमरमेन असोप के साथ कुंदन कुमार एटीव भारत पटना